अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और जो है बहुत ज़बरदस्ती चिकन की रेसिपी के साथ मैं आप लोगों के पास हाज़िर हुई हूँ। जो मेरे पास इंग्रेडिएंट्स हैं, इसके लिए हम लोगों को चिकन चाहिए, टू के जी चिकन है, मैदा है और सोया सॉस है, सिरका है, हॉट सॉस है। सॉसेज आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। बहुत ईजी स्टेप्स हैं। एग हमने दो लिए हैं, ये चिप्स हैं। चिप्स मैंने यहाँ पे लेस के यूज़ करे हैं जो बहुत क्रंची मंची होते हैं। वाइट पेपर है, रेड चिली फ्लेक्स है इसके अंदर, जिंजर पाउडर ऐड होगा इसके अंदर और सॉल्ट इसके अंदर ऐड होगा। बहुत कम स्पाइसेस है, बहुत अच्छी सॉसेज आप इसके अंदर डाल सकते हैं। और इसकी जो है हम रेसिपी की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे हमने मैदा लिया है और मैदा लिया है, चिकन लिया है। चिकन के अंदर जो है हम इंग्रेडिएंट्स सब ऐड करेंगे और सोया सॉस इसके अंदर ऐड होगा, सिरका इसके अंदर ऐड होगा। जितनी हमारे पास जो है सॉसेज हम लोगों ने इसमें लेनी है, हॉट सॉस है, चिली सॉस है, वो इसके अंदर हम लोग ऐड कर देंगे और इसको थोड़ी देर के लिए हम लोग जो है फ्रिज में रख देंगे। कट हमने चिकन के अंदर ज़रूर लगाना है। कट लगा के हम इसके अंदर लगा के और सारा मसाला इसमें ऐड कर देंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से इसके अंदर सब ऐड हो जाए। मैंने इसके अंदर फोर टेबल स्पून के हिसाब से सोया सॉस डाला है और रेड सॉस जो मेरे पास हॉट सॉस थी वो मैंने इसके अंदर कम से कम जो है सिक्स टेबल स्पून डाले हैं और इसके अंदर मैंने सिरका जो है थ्री टेबल स्पून ऐड करा है। आप लोग इसके अंदर जो है ये सारी सॉसेज ऐड कर सकते हैं। सॉसेस का इसका बहुत ज़बरदस्त टेस्ट है। आप लोगों ने kFC की चिकन खाई होगी, वो अगर आप लोगों को टेम्पटिंग लगती है और बहुत मज़े की लगती है तो उसका जो राज है सारा वो यही है कि उसके अंदर जो है बहुत ज़बरदस्ती सॉसेज ऐड हुई हुई होती हैं। हम लोग इसके अंदर सॉस ऐड करने के बाद जो मेरे पास स्पाइसेस हैं, स्पाइसेस मैंने बहुत कम इसके अंदर ऐड की है। मैंने इसके अंदर गार्लिक पेस्ट ऐड नहीं करा, ये मैं इसके अंदर गार्लिक पाउडर ऐड कर रही हूँ। वन टेबल स्पून के करीब इसके अंदर ये हम गार्लिक पाउडर ऐड कर देंगे। उसके बाद इसके अंदर जो है मेरे पास स्पाइसेस में सॉल्ट है, सॉल्ट इसके अंदर ऐड होगा। वाइट पेपर है, वाइट पेपर इसके अंदर ऐड होगा। One and half table spoon के हिसाब से मैं इसके अंदर वाइट पेपर ऐड करूँगी। वन टेबल स्पून इसके अंदर जो है भरा हुआ हम लोग सॉल्ट ऐड कर लेंगे। ये सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड जब हो जाएंगी तो हम इसको मैरिनेट करके और जो है फ्रिज में रख देंगे टू टू थ्री आवर्स के लिए। और फिर इसके बाद जो है अब आगे हमारे पास बारी है, हम इसके अंदर ये स्पाइसेस सारे ऐड कर रहे हैं जो मैंने आपको बताए हैं। रेड चिली फ्लेक्स इसके अंदर ऐड होंगी, रेड चिली फ्लेक्स इसके अंदर ऐड हो रही हैं, सॉल्ट इसके अंदर ऐड हो रहा है। बहुत इजी स्टेप्स हैं, बहुत इजी जो है इसके स्पाइसेस हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को, आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगेगी। एक बार मैं रिपीट कर दूं, मैंने जो स्पाइसेस इसके अंदर ऐड करे हैं, मैंने इसके अंदर जो है वाइट पेपर डाला है, रेड चिली फ्लेक्स डाले हैं, नमक ऐड करा है और इसके अंदर जो है सॉसेज में मेरे पास हॉट सॉस थी, सोया सॉस थी और हम सिरका ले सकते हैं। जिंजर पाउडर इसके अंदर ऐड हुआ है, गार्लिक पाउडर इसके अंदर ऐड हुआ है, ये सारे मैंने पाउडर इसके अंदर डाले हैं। उसके अलावा मेरे पास जो है, ये मैंने इसके अंदर देखें, मैंने मसाला लगा के इसके स्पाइसेस इसके अंदर सारे करके मिक्स करके मैं इसके ऊपर जो है दूसरे इसको जो है बाउल में कन्वर्ट कर रही हूँ और सारे स्पाइसेस लगा के हम लोग इसको रख देंगे। ये जो कोटिंग आप देख रहे हैं, ये इसी तरह इसकी बिल्कुल नहीं होनी है। हम इसकी कोटिंग जिस तरह हम बिल्कुल नॉर्मली चिकन को जो है मैरिनेट करते हैं, उसी तरह हमने मैरिनेट करके रखना है। ये देखें, ये इसकी फ़ाइनल लुक है मैरिनेशन की। ये मैंने फ्रिज में रख दिया था इसको थ्री आवर्स के लिए। और उसके बाद जो है इसका जो मेन इंग्रेडिएंट मेरे पास मौजूद है वो है मेरे पास लेस। लेस जो है बच्चों का सबका फेवरेट होता है। तो लेस के बाद जो है हम इसके अंदर जो ऐड हमने करना है वो सिर्फ़ और सिर्फ हमने इसके अंदर जो है अंडा ऐड करना है और मैदे के साथ हमने इसकी कोटिंग करके इसको फ्राई कर लेना है। लेस का हम छोटा छोटा चूरा कर लेंगे। यहाँ पे मेरे पास जो है मैंने, आप लोग अपने हिसाब से इसके अंदर ले सकते हैं, मेरे फाइव टू सिक्स पैकेट इसके अंदर लेस के ऐड हुए थे। और इसको हम लोगों ने बहुत अच्छा सा जो है चूरा कर लिया था। दो अंडे मैंने ले लिए थे और मैदा लेके मैं इसकी जो है अब कोटिंग करूँगी और इसको जो है मैं फ्राई करूँगी। आप लोग देख लें कि इसके अंदर मसाला कितनी अच्छी तरह से सारा रच गया है। बहुत अच्छे से मसाला इसके अंदर जो है सब मिक्स हो गया था। और यहाँ पर जो है मैंने पहले मैदे की कोटिंग करी, फिर मैंने इसके अंदर अंडे की करी। उसके बाद जो ये मेरे पास लेस मौजूद थे, मैंने इनका चूरा करा हुआ था, मैंने उससे जो है इसको अच्छी तरह से कवर कर लिया था। और आप लोगों को ये बिल्कुल इस वक्त ऐसा लग रहा होगा कि ये फ्राई हुई हुई चिकन है, तो जी नहीं, ये हमारी फ्राई हुई हुई चिकन अभी नहीं है। हम इसको जो है अभी फ्राई करेंगे। इसको हम लोगों ने जो है कोटिंग करने के बाद भी वन आवर के लिए फ्रिज में रख देना है ताकि अच्छे से हमारी चिकन जो है टेम्पटिंग हो जाए। उसके बाद जो है हम इसे फ्राई कर लें। तेल हमने जो है बहुत हल्का सा जो है हीटअप रखना है, बहुत ज़्यादा हीटअप नहीं रखिएगा। ये मैं छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों को इसलिए बताती हूँ कि मैं इन सब चीज़ों से जो है गुज़र चुकी होती हूँ। अगर मैं इसको जो है ज़्यादा हीटअप हुए हुए ऑयल में डालूँगी तो उसके बाद जो है हमारे ये जो इसके ऊपर हमने चिप्स पे क्रम लगाया है ये ज़्यादा ब्लैक हो जाएगा और जो है ये रेडिश और जो है पिंकिश नहीं रहेगा। तो उसके बाद जो है हम चिकन को अच्छे से फ्राई कर रहे हैं। बहुत हल्की आंच पे हम लोगों ने जो है चिकन को फ्राई करना है। अगर आप लोग तेज़ आंच पे करेंगे तो मैं बार बार कह रही हूँ हमारी चिकन जो है वो जल जाएगी। तो हम हल्के चूल्हे पे जो है इसको करेंगे। यहाँ पर हमारी चिकन फ्राई हो रही है और जो है फ्राई होते होते मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि अब बच्चों के जो है स्कूल्स ओपन है तो हम लोग जो है बच्चों को अपने जो है ये लंच में दे सकते हैं। बहुत अच्छा सा जो है ये बच्चों का भी लंच हो सकता है। हम लोग इसे डिनर में अपनी शाम की टी टाइम पे ज़रूर बना के इसे सर्व करें आप लोग। और जो है बहुत मज़ेदार सी और ये हमारी क्रंची मंची चिकन तैयार थी। इसका मैं डेमो आप लोगों को ये दिखा दूँ बीच से थोड़ा सा कट करके कि आप लोग देख लें कि मैंने इसको जो है स्टीम नहीं करा है। बाज़ लोग जो है स्टीम के चक्कर में जो है रह जाते हैं तो इस वजह से जो है मैंने इसे बस डायरेक्ट फ्राई करा है। बहुत मज़ेदार सी थी, बहुत यमी सी थी। मुझे उम्मीद है आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। बहुत ज़बरदस्ती जो है ये क्रंची सी चिकन को आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं आप लोगों से चाहती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।